हेलो, अस्सलाम वालेकुम। तो यहाँ पे देखिए, आज मैंने बनाया है सुपर टेस्टी Gajar ka hlwa, वो भी सिर्फ दो चम्मच घी से बनाया है फ्रेंड्स। तो अगली बार भी मैंने बनाया था ना, तो वो दूसरी तरीके से बनाया था और आज मैंने ना मतलब कद्दूकस करके बनाया है। तो आइए इसको बनाना शुरू करते हैं फ्रेंड्स। तो उसके लिए ना यहाँ पे मैंने गाजर लिया है, एक केजी के करीब गाजर है। तो गाजर को मैंने ना दोपहर में ही मतलब कद्दूकस करके रख लिया था कि हमको शाम में बनाना है इसे। तो अभी शाम का टाइम है और यहाँ पे कढ़ाई में मैंने ना दो चम्मच घी डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है, बस दो चम्मच घी से ही बहुत ही टेस्टी हलवा तैयार हो जाएगा। तो जितने भी मतलब गाजर को मैंने कद्दूकस कर रखा था ना, तो वो सारे गाजर को इसमें डाल दूँगी। और फिर इसको ना मतलब पाँच से सात मिनट के करीब अच्छी तरीके से इसको भुनना है, क्योंकि इसको जो घी के साथ इस तरीके से भुनने से ना इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है फ्रेंड्स। तो इसको भूनना बहुत ही ज़रूरी है, ऐसा नहीं कि मतलब घी डालें और ये डालकर और फिर दूध डाल देना है, ऐसा नहीं, इसको थोड़ी देर तक के लिए भूनना है, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। तो अभी मैं इसे भून रही हूँ और उस तरफ ना दूसरी तरफ मैंने ना मतलब कि दूध उबालने के लिए रख दिया है। हालांकि दूध तो मैंने सुबह में ही बॉईल करके रख लिया था, लेकिन अभी जब मैं इसमें डाल रही हूँ, डालने के लिए ना इसमें क्या करेंगे कि दूध को पहले एक बार अच्छी तरीके से बॉईल कर लेंगे। तो इसमें जब गर्म दूध डालेंगे ना तभी अच्छा रहेगा, ठंडे दूध को नहीं डालना है। और मतलब एक केजी दूध है, एक केजी में मैं ना थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा मतलब दो कप चाय के करीब के लगभग मैंने ना दूध बचा कर रख लिया है, सारा दूध डाला नहीं था। तो अब इसमें ना मैं दूध डाल रही हूँ और दूध भी ना मतलब धीरे धीरे डालना है, ऐसा नहीं कि एक ही बार पूरा दूध डाल देंगे। वैसे क्या होता है ना कि एक बार मतलब जल्दी से अगर डाल लेंगे ना तो अगल बगल दूध गर्म है, कढ़ाई गर्म है ना, तो वो छींटे वगैरह ना उड़ने लगते हैं। तो इसलिए मैंने ना मतलब धीरे धीरे करके ही इसमें दूध डालेंगे। और यहाँ पे दूध डाल दिया है फ्रेंड्स। तो अब देखिए इसको मैं इसी तरीके से बस भूनते जाऊंगी। तो इसको ना ये गाजर के हलवे को ना बहुत ज़्यादा भुनना पड़ता है। और इसमें और फिर इसमें ना वो क्या इलायची, छोटी इलायची है जो हरी वाली इलायची होती है, वही मैंने ना दो तीन इस तरीके से हल्का सा ऊपर का मतलब हल्का सा उसके छिलके को हट हटा दिया है और डाल दिया है। इसको मैंने पूरी तरीके से तोड़ के नहीं डाला है क्योंकि वो पूरे हलवे में मिल जाएगा ना, तो इसी के लिए। और ऐसे में क्या होता है ना कि ये जब इस तरह से डालेंगे तो बाद में जब हलवा तैयार होगा तो अलग से उसको निकाल के फिर अलग कर देंगे। और इसमें मैंने ना इलायची पाउडर नहीं डाला है, तो इसी के लिए मेरे पास इलायची थी हरी वाली, तो मैंने वैसे ही डाल दिया, उससे भी खुशबू आ जाती है।
इलायची पाउडर रहता ना तो वो वो भी डाल देती तो उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट होता है। खुशबू, इलायची से तो खुशबू बहुत अच्छी होती ही है और टेस्ट बढ़ जाता है। और यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स थे फ्रेंड्स तो उसको मैंने ना काट लिया है छोटे छोटे टुकड़े में। तो इधर मैं ना इसे भी अच्छी तरीके से भूनते जा रही हूँ। मतलब इसको क्या है ना कि इसको बस भूनते जाना है, भूनते जाना है, भूनते जाना है। मतलब ये है कि Gajar ka hlwa बनाने के टाइम में ना बस किचन में ही रहना है, इधर उधर जाना नहीं है। <laughs> तो बस इसे इसी तरीके से भूनते जाना है और ये जितना भुना जाएगा ना उतना अच्छा मतलब लगता है खाने में। तो यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स को मैंने इस तरीके से मिक्स कर लिया है और थोड़े से मैंने रख लिया है ऊपर से गाजर के हलवे पर सजाने के लिए। और ये जो थोड़े से हैं तो उसको मैं डाल दूँगी हलवे में। तो अभी यहाँ पे देखिए इसमें अभी तो बहुत दूध है, मतलब थोड़ा सा दूध सूखा है लेकिन अभी बहुत दूध है। तो इसमें मैंने ना थोड़ा सा फूड कलर डाल दिया है, सिर्फ कलर लाने के लिए। इसमें डालना कोई ज़रूरी नहीं है, बस कलर अच्छा लगता है तो मैंने बिल्कुल थोड़ा सा डाल दिया है इसमें फूड कलर। और इसको इस तरीके से चला रहे हैं। और आ गए हैं हस्बैंड, तो उन्होंने कहा कि चाय बना दो। तो दूसरी तरफ मैंने ना चाय चढ़ा दिया है फ्रेंड्स, क्योंकि अभी ठंडी का मौसम है तो चाय पीने का दिल बार बार करता है कि चाय पिएँ। मैं भी चाय दो तीन बार पी ही लेती हूँ चाय। वैसे पहले मैं कम पीती थी, एक बार मॉर्निंग में सिर्फ, लेकिन अब दो तीन बार पी ही लेती हूँ, या दो तीन बार से मुझे लगता है एक बार और ज़्यादा ही हो जाता होगा। <laughs> ठंडा लगता है तो फिर पी लेते हैं। तो यहाँ पर सिर्फ मैं हस्बैंड को चाय दे रही हूँ बनाकर। और फिर जाकर यहाँ पे मेरा हलवा भी बन रहा है फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे है ना दूध आधा से ज़्यादा दूध सूख गया है इसी तरीके से। और इसको जो है ना बिल्कुल हाई फ्लेम पर ही इसको पकाना है। तो यहाँ पे इसको मैं बीच बीच में एकदम से चलाती जा रही हूँ ताकि ये नीचे सटे भी नहीं और फिर अच्छे तरीके से भुनते भी जाए। और यहाँ पे मैंने एक कटोरी चीनी लिया था तो उसको डाल दिया। तो ज़रूरी नहीं है फ्रेंड्स कि मतलब एक के जी में मैं एक कटोरी ही चीनी डालने के लिए मतलब तो मैंने डाल दिया है। मतलब अगर आपका गाजर मीठा है तो आप उस हिसाब से चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मैंने ना इसमें एक कटोरी ही डाल दिया है चीनी। तो दूध पूरी तरीके से सूखा नहीं था, फिर भी मैंने ना उसमें चीनी डाल दिया था। अब चीनी और दूध दोनों साथ-साथ मतलब भुनते जाएंगे। और फिर ना इसी स्टेज पर मैंने ना यहाँ पे जो ड्राई फ्रूट्स काट कर रखा था ना उसको भी डाल दिया। अब ड्राई फ्रूट डालने के बाद उसके बाद इसको अच्छे तरीके से भूनते जाएंगे, भूनते जाएंगे, इसको अच्छे तरीके से भूनेंगे और इसका टेस्ट एकदम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा हलवा का टेस्ट। और फिर ना इसमें मैंने खोआ भी नहीं डाला है, तो बिना खोआ का ही बनाया। ये दूध जो डाले ना उसी से इसमें खोआ का टेस्ट आ जाएगा फ्रेंड्स। और ऐसा नहीं है कि इसमें जो ड्राई फ्रूट्स डाले मैं तो डालना ज़रूरी है, ऐसा नहीं। मैं कई बार ऐसा भी करती हूँ कि बस घी डाला और गाजर भूनकर, दूध डालकर भूनकर बना लिया, ड्राई फ्रूट्स नहीं डाला, फिर भी बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये मतलब डाल देने से क्या होता है ना कि ये खाने में अच्छा लगता है, मतलब मुँह में आता है खाते हुए ना तो अच्छा लगता है, बस इसीलिए डाल देते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर मेरे पास ड्राई फ्रूट्स नहीं है तो मैं नहीं बनाऊँगी। मैंने कई बार बनाया है बिना ड्राई फ्रूट्स के भी, और यहाँ पर भी। तो ये मेरा सुपर टेस्टी gajar ka hlwa रेडी हो गया फ्रेंड्स। Okay, bye bye.